Hello friends, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज हम बात करने वाले हैं tax harvesting को लेकर। Tax harvesting एक ऐसा वर्ड है जो हमारे जितने भी लोग अपने रिटर्न प्रैक्टिसिंग सीए से फाइल कराते हैं, जनरली जो प्रैक्टिसिंग सीए हैं वो इस बात की राय देते हैं कि आपका अभी इस पूरे साल में जितना भी रियलाइज गेन हुआ है उसके ऊपर आपका जो short term capital gain tax है, आ, इसको पे करने के बदले आप क्या कर सकते हो कि आपके अकाउंट में जितना भी यहाँ पर अनरियलाइज्ड लॉस है आप उस अनरियलाइज्ड लॉस को भी बुक कर लो। यानी कि अगर हमने कोई शेयर हंड्रेड रुपीज पर परचेज किया, अभी वो नाइन्टी रुपीज पर चल रहा है, तो आ, उसको नाइन्टी में सेल करें, यानी कि टेन रुपीज का यहाँ पर लॉस बुक करें और आफ्टर टू डेज हम उस स्टॉक को नाइन्टी रुपीज का वापस से बाय कर लें। तो आ, ऐसा इसलिए बताया जाता है कि इससे टेन रुपीज का आपका शॉर्ट टर्म लॉस भी बुक हो जाएगा और आपका ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर जितना शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन यहाँ पर बुक हुआ, जो प्रॉफिट बुक हुआ, उसके अगेंस्ट इस टैक्स को यहाँ पर हम सेट ऑफ कर देंगे और हमारा टैक्स बच जाएगा, हम यहाँ पर टैक्स बचा पाएंगे। तो ये एक ऐसा पर्टिकुलर पॉइंट है जिसको लेकर आ, मैं कई बार बात करना चाहता हूँ। और यहाँ पर कुछ मिथ हैं और वो मिथ ऐसे हैं सीरियसली कि यहाँ हम फायदे में रहने के बदले नुकसान में चले जाते हैं और यहाँ पर हमें कोई फायदा नहीं होता। आ, तो आ, इस इस पर्टिकुलर पॉइंट को आ, एक इस तरीके से बताया जाता है आ, कि हम आपका देखो बेनिफिट करा रहे हैं, लेकिन वो बेनिफिट एक्चुअल में है नहीं। अगर इस बात का ध्यान रखा जाए तो जो अपने सीए भाई बंधु हैं और जो आ, जितने भी आ, यहाँ पर प्रैक्टिसिंग सीए हैं, मैं उनको भी आ, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर जो प्रैक्टिकल पॉइंट्स हैं मैं उस चीज़ को आ, यहाँ पर एक्सप्लेन करने की बात कर रहा हूँ कि यहाँ फ़ायदे के बदले शायद हम कुछ नुकसान की बातें कर रहे हैं और वो नुकसान क्या है ये मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली बात कि tax harvesting को लेकर आ, आ, हम ये बात करते हैं कि हम यहाँ पर टैक्स सेव कर रहे हैं। We are not saving any taxation amount, we are not saving any tax amount. हम यहाँ पर किसी भी तरह की टैक्स अमाउंट को सेव नहीं कर रहे हैं, रेदर हम यहाँ पर पोस्टपोन कर रहे हैं। तो इस बात को टैक्स का सेव करने का नाम देना बिल्कुल गलत है। किसी भी तरह की टैक्स सेविंग नहीं है। यहाँ पर हम एक रुपये का भी टैक्स नहीं बचाते, बल्कि जो टैक्स आ, हम यहाँ पर आज पे करते आ, वो हम नेक्स्ट ईयर में पे करेंगे, सिर्फ इतना है, वो हम पोस्टपोन कर रहे हैं। किस तरीके से मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। अगर फॉर मींस फॉर एग्जांपल हमने वन लाख रुपीस का, ध्यान से समझना, सिंपल कैलकुलेशन है, हमने वन लाख रुपीस का realised gain, short term capital gain tax हमने पूरे फाइनेंशियल ईयर में बुक किया। अब इसके ऊपर कितना टैक्स बनेगा? इसके ऊपर टैक्स बनेगा फिफ्टीन परसेंट, यानी कि फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज। तो आ, अब हमारा अनरियलाइज्ड यहां पर लॉस है जो हमारे पास एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो है। अगर हमारा पोर्टफोलियो 15 लाख रुपीस का है, उस 15 लाख रुपीस में हमने आ, हमारी जो करंट वैल्यूएशन है वो 14 लाख 50,000 है, यानी कि हमारा करंट पोर्टफोलियो 50,000 रुपीस माइनस में चल रहा है। तो क्या सजेस्ट किया जाता है कि आप अपने इस 14 लाख 50,000 रुपीस में बेच दो, यानी कि करंट प्राइस पर चीजों को बेच दो, फिफ्टी लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज के यहाँ पर नुकसान हो जाएगा, उसको बुक कर लो और सेम क्वांटिटी सेम स्टॉक्स की आफ्टर टू डेज आप बाय कर लो, यानी कि आपका एक्चुअल में कोई नुकसान नहीं हुआ, लेकिन बुक्स में यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का हमने लॉस बुक कर लिया। अब जो हमारा पूरे साल का वन लाख रुपीस का प्रॉफिट था उसमें से फिफ्टी थाउजेंड रुपीस जो हमने अभी लॉस बुक किया ये एडजस्ट हो जाएगा और आपका जो पहले टैक्स वन लाख रुपीस पर जाता अभी वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीस पर जाएगा। पहले वन लाख रुपीस पर कितना टैक्स जाता, फिफ्टीन थाउजेंड रुपीस का टैक्स जाता फिफ्टीन परसेंट के हिसाब से, अभी वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीस के ऊपर जाएगा तो ये सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड जाएगा, यानी कि आपके सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीस का टैक्स बच गया। लेकिन क्या एक्चुअल में टैक्स बचा? नो, ये सिर्फ पोस्टपोन हुआ। पोस्टपोन कैसे हुआ कि जो एसेट पहले हमने सौ रुपए की परचेज की थी उसको हमने 90 पर बेच दिया, तो अभी हमारा प्राइस कितना है, 90 रुपीस है। पहले कितना था, सौ रुपए था, हंड्रेड रुपीस था। अब ध्यान से समझो कि जैसे फिफ्टीन लाख रुपीस का पोर्टफोलियो था, हमने फोर्टीन लाख फिफ्टी थाउजेंड पर बेचा। आप पेपर पेन लेकर नोट डाउन कर सकते हैं सारी फिगर्स को दोबारा से वीडियो देखकर। फिफ्टीन लाख का हमारा पोर्टफोलियो था, फोर्टीन लाख फिफ्टी थाउजेंड का हमारा करंट वैल्यूएशन था, हमने फिफ्टी थाउजेंड माइनस में यहाँ पर बेचा जिससे हमारा लॉस हुआ और हमने उसको सेट ऑफ कर दिया। लेकिन अगर अभी क्या रिजल्ट निकलेगा, सपोज हमने अपने पोर्टफोलियो को नेक्स्ट ईयर में after six seven eight months, next year में आफ्टर सिक्स सेवन एट मंथ्स जब मार्केट वापस से आई, हमने इसको सेवनटीन लाख रुपीस का सपोज सेल किया, तो अभी पोर्टफोलियो पे प्रॉफिट कितना होगा, क्योंकि फोर्टीन लाख फिफ्टी थाउजेंड अभी कॉस्ट है, तो सेवनटीन लाख रुपीस की इसकी करंट वैल्यूएशन पे जब हमने सेल किया तो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीस का प्रॉफिट आया। अब टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का जब ये प्रॉफिट आया तो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के प्रॉफिट में क्या चीज निकल कर आएगी कि हमारा गेन है टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, उसके ऊपर टैक्स देना पड़ेगा फिफ्टीन परसेंट। टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर फिफ्टीन परसेंट का गेन यानी टैक्स यानी कि thirty seven thousand five hundred rupees का हमारा यहां पर टैक्सेशन आया। अगर हम पहले इसमें सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का जो पहले हमने यहाँ पर लॉस बुक किया था टैक्सेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से फिफ्टी थाउजेंड का लॉस बुक किया था, जिसके वजह से हमें सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज का टैक्स का इंपैक्ट आया था, हमें कम पे करना पड़ा था। अगर हम वो ना करते और फिफ्टीन लाख रुपीस पर हम ही उसको कैरी करके रखते तो फिफ्टीन लाख रुपीस की अभी हम सेवनटीन लाख रुपीस पर सेल करते तो हमारा टोटल इंपैक्ट कितना आता, अभी हमारा टू लाख रुपीस का यहाँ पर प्रॉफिट होता। एक्चुअल में प्रॉफिट अभी भी टू लाख का ही हुआ, क्योंकि फिफ्टी थाउजेंड का पहले लॉस बुक किया, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का अभी हमने प्रॉफिट बुक किया। तो बात एक ही है, कोई फर्क नहीं पड़ा इस बात से, कोई इंपैक्ट नहीं आया इस बात से।
टू लाख का ही पहले प्रॉफिट था, टू लाख का ही अभी प्रॉफिट है। और पहले क्योंकि हमें पहले फिफ्टी थाउजेंड रुपीज के ऊपर पहले टैक्स सेव हो गया, अभी टू लाख फिफ्टी थाउजेंड पर देना पड़ा, बात एक ही है, कोई फर्क नहीं है। सेम अगर फिफ्टीन लाख रुपीज को हम एज इट इज रखते, सेवनटीन लाख रुपीज अब बाद में हमने सेल किया, टू लाख रुपीज का प्रॉफिट है, टू लाख का ही हुआ, अभी हम इसके ऊपर टैक्स पे करते तो आ, हम यहाँ पर थर्टी थाउजेंड रुपीज का टैक्स पे करते। तो अब बात एक ही हुई, पहले हमने सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज का टैक्स सेव किया, अभी हमने थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का टैक्स पे किया। नेट टैक्स कितना पे किया? थर्टी थाउजेंड रुपीज। ये सिनेरियो तब है जब हमने tax harvesting की। अगर tax harvesting नहीं करते तो क्या इंपैक्ट आता? हमने पहले आ, यहां पर कोई टैक्स सेव नहीं किया और अभी थर्टी थाउजेंड का टैक्स पे किया, तो नेट नेट में तो थर्टी थाउजेंड रुपीज का ही टैक्स पे किया ना। तो यहाँ आ, कोई भी हमारी टैक्स सेविंग नहीं हुई, ये सिर्फ टैक्स को पोस्टपोन करना हुआ। अब टैक्स को पोस्टपोन करके हम ये बात कह सकते हैं विवेक भाई, जितना हमने टैक्स सेव किया, फॉर एग्जांपल हमने सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज का टैक्स पोस्टपोन किया, सेव तो किया ही नहीं, पोस्टपोन किया, तो इस पैसे को मार्केट में लगाकर हम और पैसे कमा सकते हैं। तो ये तो हमारा पहला पॉइंट था कि यहाँ पर ये पोस्टपोनमेंट है, ये कोई टैक्स की सेविंग नहीं है, इसको टैक्स की सेविंग समझकर बुद्धू बनने की जरूरत नहीं है। सेकंड पॉइंट हमारा ये है कि जो पहले short term capital gain tax था, अभी जो हम short term capital gain tax pay कर रहे हैं, क्योंकि हमने लास्ट ईयर में लॉस बुक किया, करंट फाइनेंशियल ईयर में लॉस बुक किया और नेक्स्ट ईयर में हमने इसमें प्रॉफिट के ऊपर टैक्स दिया, ये short term capital gain tax दिया। अगर हमने इसको एज इट इज रखा होता और हमने करंट फाइनेंशियल ईयर में टैक्स सेविंग के लिए, जिसको टैक्स सेविंग कहा जाता है, टैक्स सेविंग है नहीं, टैक्स पोस्टपोन होता है ये, अगर टैक्स पोस्टपोन नहीं कराया होता तो जो हम अभी नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में short term capital gain tax pay कर रहे हैं, ये शायद long term capital gain tax बन चुका होता। आप इस बात को ध्यान से समझो। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमने थर्टीएथ जून को कोई शेयर परचेज किया, थर्टीएथ जून को शेयर परचेज करने पर अगर हम विद इन वन ईयर शेयर्स को सेल करते हैं तो फिफ्टीन परसेंट टैक्स लगता है, और अगर हम वन ईयर से ज्यादा हम होल्डिंग रखते हैं 365 डेज, यहाँ वन ईयर का मतलब और कुछ नहीं है, ट्वेल्व मंथ्स नहीं है, यहाँ पर कैलेंडर मंथ्स नहीं है, कैलेंडर ईयर नहीं है, या 365 डेज हैं। अगर 365 डेज से कम रखते हैं तो 15% टैक्स आता है, 365 डेज से ज्यादा रखते हैं तो यहाँ पर 10% टैक्स आता है। तो अगर हमने तीस थर्टीएथ जून 2022 को हमने कोई शेयर परचेज किया तो जैसे ही इसका वन ईयर कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद जो भी प्रॉफिट आएगा उसके ऊपर हम टेन परसेंट टैक्स देंगे, फिफ्टीन परसेंट यहाँ पर टैक्स नहीं देंगे। तो अगर यहाँ हमने tax harvesting के लिए थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले अगर हमने लॉस बुक कर लिया और दोबारा से परचेज कर लिया, तो अब जब हमारा टैक्स का ये पीरियड कैलकुलेट होगा तो पुराने वाला थर्टीएथ जून कैलकुलेट नहीं होगा, ये वहां से डेज कैलकुलेट नहीं होंगे, ये हमारे नए वाले डेज कैलकुलेट होंगे। अब फॉर एग्जाम्पल हमने नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर जो करंट में अभी नेक्स्ट ईयर चल रहा है 2023, हमारी बाइंग डेट क्या थी शुरू में, थर्टीएथ जून 2022। हमने tax harvesting के लिए सेल और बाय कर लिया in the last week of May, for example twenty fifth March को, तो ये हमारा short term capital gain loss हो गया और हमारे प्रॉफिट से एडजस्ट होकर हमने यहां पर सेव कर लिया। ठीक है, सेव कर लिया यानी कि पोस्टपोन कर लिया। अब अगर नेक्स्ट ईयर में थर्टीएथ जून के बाद ये हमारा प्रॉफिट में आ गया और हमने प्रॉफिट में वहां पर प्रॉफिट बुक किया, अभी हम उसके ऊपर क्या टैक्स देंगे? हम देंगे 15% का टैक्स। हम यहां पर 10% का टैक्स नहीं देंगे, 15% का टैक्स देंगे। लेकिन अगर हमने ये tax harvesting जैसे टूल को यूज नहीं किया होता और हमने इसको टैक्स पोस्टपोन नहीं किया होता, एज it is पुरानी डेट हमने रखकर चली होती, हमने बाय सेल नहीं किया होता at the end of the March, तो इसका रिजल्ट क्या निकलता कि इसके वन ईयर पूरे हो चुके होते और वन ईयर पूरा होने के बाद में हम जब इसको सेल करते तो यहां पर 15% टैक्स लगने के बदले 10% टैक्स लगता। और 15% टैक्स और 10% टैक्स में एक्चुअल में ये 5% का डिफरेंस नहीं है, this is the difference of 50%। कैसे विवेक भाई 50% कैसे 5% ही तो हुआ? नो, अगर हम long term capital gain tax for example 1 lakh rupees देते हैं, सपोज हमारा 10 लाख रुपीस का प्रॉफिट हुआ, 10 लाख रुपीस के प्रॉफिट अगर long term capital gain tax लगता है तो हमारा 1 लाख रुपीस जाएगा, और अगर हमारा short term capital gain tax लगता है तो 1,50,000 जाएगा। 1,50,000 1 लाख के कंपैरिजन में 50% ज्यादा है, 5% ज्यादा नहीं है। There is a difference of 50%। अब ये जो पोस्टपोन है, ये पोस्टपोन करने के चक्कर में मेजॉरिटी ऑफ केसेस में क्या होता है, जहां पर हमारा 1 लाख रुपीस का टैक्स बनता, अभी हम 1,50,000 रुपीस टैक्स पे कर रहे हैं और हमें ऐसा लग रहा है कि हमने टैक्स बचा लिया। टैक्स बचा नहीं, पोस्टपोन हुआ। और पोस्टपोन होने का रिजल्ट भी क्या निकला? पोस्टपोन होने का रिजल्ट यहां पर निकला कि हमने ज्यादा टैक्स पे किया, 50% ज्यादा। तो यहां किसी भी तरीके से आ, हमें अपनी समझ लगानी है, हमें सिर्फ और सिर्फ आ, बाकी आ, लोगों के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहना है कि जिसने जो बोल दिया, जैसा सुन लिया वैसे ही कर लिया, ऐसा नहीं है। मैं भी सीए कम्युनिटी को ही बिलोंग करता हूं और विदाउट चार्टर्ड अकाउंटेंट्स मींस जो सर्टिफाइड अकाउंटेंट्स हैं, अपनी अपनी कंट्री में अलग अलग नाम दिया, उनके बिना काम नहीं चलता। Those are very responsible person, those are very responsible person. अच्छा हो रहा है, सब कुछ अच्छा हो रहा है, फाइनेंस अकाउंट्स डिपार्टमेंट्स में, में सब कुछ नीड है, लेकिन प्रैक्टिकलिटी यहां पर साथ में लानी कुछ केसेस में ज्यादा जरूरी है देन थियोरेटिकल पार्ट से। हमें ऐसा लगता है tax harvesting करके हम अपने क्लाइंट्स का पैसा बचा रहे हैं या बीइंग ए रिटेल ट्रेडर हमारा पैसा बच रहा है। No, this is not a tax saving, this is a tax postponement. And in tax postpone करने का जो रिजल्ट है वो ये है that we will end up paying 50% more tax, because जो हमारा short term capital gain tax अब हम पे करेंगे वो हमारा, अगर हमने पोस्टपोन नहीं किया होता, वो हमारे long term capital gain tax में होता, और long term capital gain tax 1 lakh rupees तक का जो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है वो तो ऐसे ही टैक्स फ्री होता है, तो टेन थाउजेंड रुपीज तो उस पर बचते, वो एक्स्ट्रा बचता, और जो ओवरऑल 15% पे करने के बदले हम 10% पे करेंगे, 50% टैक्स हमारा बचता है। So this is the second point. Now third point is, किसी भी तरह का लॉस बुकिंग अननेसेसरी रीजन से अपने अकाउंट में करना is not the right signal to be sent in the universe. Universe actual में हमारी लाइफ में जो कुछ भी होते हुए देखता है उसी चीज को और ज्यादा पावरफुल बनाता है, उसी चीज को और ज्यादा वेटेज देता है और उसी चीज को दोबारा होने के रीजंस क्रिएट करता है। तो किसी भी किसी भी सिचुएशन में अपने पोर्टफोलियो में अगर आप लॉस बुक कर रहे हैं तो basically we are sending a wrong signal in the universe of booking the loss, whereas हमारा जो यूनिवर्स में सिग्नल जाना चाहिए वो प्रॉफिट बुकिंग का जाना चाहिए, लॉस बुकिंग का नहीं जाना चाहिए। प्रॉफिट बुकिंग का लॉस, प्रॉफिट बुकिंग का सिग्नल अगर हम यूनिवर्स में भेजेंगे then there will be more chances of bringing in profit in our accounts. हमारे अकाउंट में और ज्यादा प्रॉफिट बुक होने के रीजंस क्रिएट होंगे, और अगर हम यहाँ पर लॉस बुक करेंगे तो यहाँ पर और लॉस बुक करने के रीजंस क्रिएट होंगे। अब हो सकता है कि काफी लोग इस बात से सहमत ना हो, विवेक भाई अभी तो आप प्रैक्टिकलिटी की बात कर रहे थे, अभी आप पता नहीं कौन सी डायरेक्शन में चले गए। तो ये जो डायरेक्शन है कि जैसा हम बोलते हैं वैसा होने के चांसेस और ज्यादा बढ़ जाते हैं, और जैसा हम सोचते हैं वैसा और ज्यादा होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, जैसा करते हैं वैसा और होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ये यूनिवर्सल लॉ है। This is the law of attraction, ये यूनिवर्सल लॉ है। इसीलिए हमारे जो बुजुर्ग हैं, जो बड़े बूढ़े हैं, वो भी यही कहते हैं शुभ शुभ बोला करो, बेकार बातें नहीं बोलनी चाहिए। शुभ शुभ बोलने से शुभ शुभ होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। ये चीज ऐसे ही काम करती है। आप चाहे इस बात को करके देखो, आप बिना किसी रीजन के घर में चिल्लाना शुरू करो, शाउट करना शुरू करो, there will be reasons, those will be created कि आप उस वजह से और ज्यादा शाउट करो। आप घर में स्माइल करने की कोशिश करो, बिना वजह आप स्माइल करो, the reasons will be created कि आप और ज्यादा स्माइल करोगे। आप हा हा करके हंसना शुरू करो, आपको अंदर से हंसी आएगी, आप अंदर से खुश होना शुरू हो जाओगे। मींस ये सारा माहौल चेंज हो जाएगा। ये ऐसी ही चीज है, हमेशा ऐसे ही होता है। यूनिवर्सल लॉ जो लॉ ऑफ अट्रैक्शन है, इस चीज को नकारा नहीं जा सकता, इस चीज को इग्नोर नहीं किया जा सकता। जो लोग अपने माइंड में प्रॉफिटेबिलिटी लेकर चलते हैं उनके अकाउंट्स में प्रॉफिट होने के चांसेस ज्यादा होते हैं, और जो लोग स्टॉप लॉस की को ध्यान में लेकर चलते हैं वहां पर स्टॉप लॉस हिट होने के चांसेस उतने ही ज्यादा होते हैं, क्योंकि वैसा ही माइंड बनता है, वैसे ही थॉट्स आती हैं, वैसे ही हमारा बिहेवियर होता है, और वैसे ही फिर उसके बाद में रिजल्ट्स मिलते हैं। तो यहाँ पर जो ये tax harvesting है, बड़ा फैंसी सा नेम है, बहुत अच्छा लगता है कि हमने बहुत ज्यादा इंटेलिजेंसी वाली कोई चीज समझ ली, लेकिन एक्चुअल में इसके नुकसान है। मैंने तीन पॉइंट बताया आपको, क्विकली आपको यहाँ पर मैं रिकैप कर रहा हूं। Number one, this is not a tax saving, ये पोस्टपोनमेंट है, यानी कि हम पोस्टपोन कर रहे हैं टैक्स को करंट फाइनेंशियल ईयर से नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में, कोई टैक्स सेविंग नहीं है। सेकंड पॉइंट, यहां पर अगर हम आ, आ, ये tax harvesting नहीं करते हैं तो ज्यादा चांसेस हैं कि हम टेन परसेंट टैक्स पे करेंगे, और अगर tax harvesting करते हैं तो यहां पर फिफ्टीन परसेंट टैक्स पे करेंगे, यानी कि पोस्टपोन करने की वजह से हमारे टैक्सेशन की अमाउंट शो, ये कैप, ये ट्रेडिंग कैपिटल की, मैं ट्रेडिंग प्रॉफिट की बात कर रहा हूं, यहां पर हमारे टैक्स की अमाउंट फिफ्टी परसेंट बढ़ जाएगी। ये पूरे पूरे चांसेस हैं, यानी कि टेन लाख रुपीस का अगर हम यहां पर टैक्स पे करते वन करोड़ रुपीस का प्रॉफिट कमाकर, क्योंकि वो लॉन्ग टर्म हो चुका होता, तो अभी क्योंकि हम इसको वापस से शॉर्ट टर्म बना रहे हैं तो टेन लाख के टैक्स के बदले we will be paying fifteen lakh rupees as tax, यहां पर फिफ्टी परसेंट टैक्स बढ़ जाएगा। थर्ड, यूनिवर्स में लॉस बुक करने का सिग्नल भेजना अपने आप में किसी भी एंगल से अच्छा सिग्नल नहीं है, इस चीज से हमें बचना चाहिए, स्टॉप लॉस से हमें बचना चाहिए। स्टॉप लॉस वाली चीजें कंपनी के सिलेक्शन में, बिजनेस के सिलेक्शन में, प्राइस के सिलेक्शन में पहले से ही कवर कर लो, लेकिन जिस प्राइस पर खरीदा उसके बाद में चीजें और सस्ती होती हैं तो चीजें खराब नहीं होती। चीजें खराब होती हैं बिजनेस के खराब होने से, चीजें खराब होती हैं फाइनेंशियल्स के खराब होने से, स्टॉक प्राइस के नीचे होने से। अगर बिजनेस और फाइनेंशियल सेम है तो चीजें खराब नहीं होती, बल्कि चीजें अच्छी होती हैं, क्योंकि सेम चीज अब सस्ते प्राइस पर अवेलेबल होती है। यहां पर समझने की जरूरत है, यहां पर आ, आ, सीखते रहने की जरूरत है। मैं सिखाता रहूंगा, आप सीखते रहिए। अपने दोस्तों को ये वीडियो शेयर करो जिससे वो भी आ, ये गलती करने से बच सकें, because nowadays at the end of this March everybody is looking for tax harvesting, क्योंकि कहीं ना कहीं uh, ये एक फैंसी सा वर्ड बहुत ज़्यादा स्प्रेड हो जाता है। तो uh, मुझे लगा कि आपके लिए uh, ये तीनों पॉइंट लेकर आना uh, अपनी कम्युनिटी के लिए जो अपने सब्सक्राइबर्स एंड फॉलोअर्स के रूप में है, ये बताना जरूरी है। अगर आपने मुझे Twitter पर फॉलो नहीं किया तो Twitter पर भी फॉलो कर लें, और यहाँ लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, और दोस्तों के साथ शेयर करें। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद।